दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे अगर कोई क्रिमिनल, अगर कोई फरार क्रिमिनल, कोई बड़ा अपराधी दूसरी स्टेट में पुलिस को सरेंडर कर देता है तो क्या उसका एनकाउंटर होगा या नहीं होगा। दोस्तों, ये जो उदाहरण है ये विकास दुबे की तरफ जा रहा है, यानी कि अगर मान लीजिए विकास दुबे ने नौ पुलिसकर्मियों की हत्या की है और वो फरार चल रहा है, उदाहरण के लिए अगर जैसे मान लीजिए उसने दूसरी स्टेट की पुलिस को सरेंडर किया तो क्या उसका एनकाउंटर किया जा सकता है या नहीं किया जा सकता है। अन्यथा इसकी जगह पर अगर कोई भी अपराधी हो तो उसका एनकाउंटर किया जाएगा या नहीं किया जाएगा। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे प्लीज रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे पुलिस एनकाउंटर पर कि पुलिस को एनकाउंटर करने की पावर जो है, एनकाउंटर करने का अधिकार कहां पे कहां पर दिया गया है। तो देखिए, ना तो भारतीय दंड संहिता और ना ही दंड प्रक्रिया संहिता, कहीं पर भी पुलिस एनकाउंटर या एनकाउंटर की बात नहीं की गई है, ना ही पुलिस अधिनियम में एनकाउंटर करने की बात की गई है। देखिए, अब बात आती है कि तो पुलिस एनकाउंटर कैसे कर देती है। देखिए, पुलिस का काम सजा देना नहीं है, जो भी सजा देता है वो न्यायालय का काम है, इसलिए पुलिस किसी को भी नहीं जान से मार सकती है, ना ही उसका एनकाउंटर कर सकती है। अब बात आती है फिर भी पुलिस कहाँ से एनकाउंटर कर देती है। तो देखिए, जब भी किसी पुलिस किसी बड़े अपराधी को या अपराधी को गिरफ्तार करती है, तब यदि कोई भी अपराधी या कोई भी व्यक्ति जब पुलिस पर जानलेवा हमला करता है तो पुलिस को आईपीसी की धारा 96, 97 जो भी सेल्फ डिफेंस की जो है वो अधिकार प्राप्त है, यानी कि आत्मसुरक्षा करने का अधिकार पुलिस को ही नहीं बल्कि सभी भारतीय नागरिकों को प्राप्त है। जब कोई अपराधी पुलिस पर जानलेवा हमला करता है तो पुलिस उस अपराधी को मार गिराती है और उसे हम लोग बोलते हैं एनकाउंटर। और यहां पे मैं बात कहूं तो पुलिस को, अगर आप पुलिस क्या किसी पर भी जानलेवा हमला करोगे तो उस व्यक्ति को अपनी जान बचाने का अधिकार है, यहां तक कि अगर उसे आपसे खतरा है तो वो आपको भी जान से मार सकता है। प्राइवेट प्राइवेट प्रतिरक्षा में वो किसी व्यक्ति की जान भी ले सकता है। तो पुलिस को सिर्फ प्राइवेट प्रतिरक्षा है और प्राइवेट प्रतिरक्षा के अंतर्गत ही वो व्यक्ति को मार देती है, जिसे हम लोग बोलते हैं एनकाउंटर। उदाहरण के तौर पर मैं आपको बताऊं, जो कानपुरघटना हुई है वो विकास दुबे को गिरफ्तार करने गई थी, ठीक है, तो वहां पर विकास दुबे ने आठ पुलिसकर्मियों को मार दिया, ठीक है, जानलेवा। अगर मान लीजिए वो विकास दुबे जो था वो पुलिस पर जानलेवा हमला करता और पुलिस वहां पे पुलिस को सेल्फ डिफेंस यानी कि आत्मसुरक्षा करने का अधिकार प्राप्त हो जाता है, तो वहां पर पुलिस उस विकास दुबे का एनकाउंटर कर सकती है। दोस्तों, अब बात आती है कि अगर मान लीजिए कोई अपराधी है, जैसे मान लीजिए विकास दुबे है, वो यहां से फरार चल रहा है, तो अदर स्टेट में, अदर स्टेट में, अदर राज्य में, अगर अदर राज्य की पुलिस को अगर वो सरेंडर करता है तो क्या उसका एनकाउंटर किया जा सकता है या नहीं। तो चलिए बात करते हैं। एक बात तो बिल्कुल स्पष्ट है कि अगर वो उत्तर प्रदेश की पुलिस के हाथों में पड़ता है तो इसका एनकाउंटर निन्यानवे परसेंट होगा, क्योंकि अब वो बिल्कुल साफ हो गई है, क्योंकि अगर पुलिस उसके सामने जाएगी तो पुलिस उस पर जानलेवा हमला करेगा वो, क्योंकि आठ को मार चुका है, फिर भी वो जानलेवा पुलिस पर हमला कर सकता है। इसलिए पुलिस को पहले से ही अपनी जान की सुरक्षा करने का यानी कि सेल्फ डिफेंस का अधिकार है और पुलिस उसका एनकाउंटर कर सकती है, ठीक है। अब बात आती है कि भाई अदर स्टेट को सरेंडर कर दे तो देखिए अदर अगर स्टेट को सरेंडर करता है तो हो सकता है कि वहां की पुलिस एनकाउंटर ना करे, हालांकि कर भी सकती है, अगर उसकी पुलिस चाहे एनकाउंटर कर सकती है और वो कह सकती है भाई हमें खतरा था, वो पहले भी आठ पुलिसकर्मियों को मार चुका है, हमें खतरा था इसलिए हमने गिरफ्तार करने की कोशिश की, उसने हम पर हमला किया, जानलेवा हमला किया, हमने उसका एनकाउंटर किया, करने को कर बस कर सकती है। और हो सकता है कि अदर पुलिस जो है वो इतना एक्शन ना ले, सिर्फ उसे गिरफ्तार कर ले, ठीक है। अगर वो गिरफ्तार हो जाता है और मीडिया में यह बात हाईलाइट हो जाती है कि विकास दुबे ने सरेंडर कर दिया है, तो फिर इसका एनकाउंटर नहीं किया जा सकता। क्यों नहीं किया जा सकता? क्योंकि भाई वो तो सरेंडर कर दिया गया है, गिरफ्तार कर लिया गया। अब गिरफ्तार कर लिया तो वो जानलेवा हमला कैसे करेगा? जानलेवा हमला नहीं कर पाएगा तो पुलिस को प्राइवेट सुरक्षा एनकाउंटर नहीं कर सकती है। फिर यह भी हो सकता है, आपको याद हो कि हैदराबाद जो कांड हुआ था, हैदराबाद में जो रेप हुआ था, तीनों रेपिस्टों का गिरफ्तारी के बाद एनकाउंटर कर दिया गया था और पुलिस ने अपना तर्क यह दिया था कि इन तीनों रेपिस्टों ने पुलिस से बचने की, उन पर हमला किया और भागने की कोशिश की, इसलिए उनका एनकाउंटर करना पड़ा। हालांकि ये बनी बनाई घटना है, सारी स्टोरी बनाई गई है, ठीक है। उसी प्रकार ऐसा भी हो सकता है कि उत्तर प्रदेश अगर विकास, उत्तर प्रदेश पुलिस जो है विकास दुबे को गिरफ्तार कर ले, बाद में कहीं ऐसा स्टोरी सुनने को मिले कि विकास दुबे ने भागने की कोशिश की और पुलिस वालों पर जानलेवा हमला किया, इसके लिए उसका एनकाउंटर करना पड़ा, ठीक है, ऐसा भी हो सकता है। लेकिन ये होने के बहुत कम चांस हैं। जब कोई मामला मीडिया हाईलाइट कर देती है, मामला हाईलाइट हो जाता है, तो वहाँ पर बहुत कम चांस होते हैं और ऐसा होता है तो ऐसे में सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट में भी फिर जांच होती है और उस पूरे मामले की जांच की जाती है।